दखालस टीवी ते शाम सत वजे तक दियां चार वडियां खबरां थोनों दासते ने हाँ सब तो पहली गल ओस वारदार दी करांगे जिसने ना सिर्फ पंजाब दे कानूनी हालातां दी पोल खोली है बलके बेद्बी दे इनसाफ दे विचो रही देरी नुवी एकवरी मुर्तों उजागर कीता है बेद्बी दा मुख मुल्जम मन्याजान दा राम रहीम जड़ा के बलात कारते कतल दा दोशी है पैरोल ते इस वक्त बाहर है इससे दर्म्यान कोड कपूरा दे विचो शिरी गुरु ग्रांट सैबजी दी बेद्बी दे मुख मुल्जमा दे विचो एक डेरा प्रेमी परदीप कुमार दा कतल कार दता गया एहम गाला के उसनों पोलिस सुरख्या मिली होई सी स्वेरी सात वजे पांच हमला वर तिन बाइक ते स्वार होके आये जिस वड़े परदीप कुमार अपनी डेरी दी दुकान खोल रहा सी ओस वक्त उस ते हमला कीता गया है पांच मुल्जमा दी फुटेज सी सी टीवी दिविच कैद होई है जिसने परदीप कुमार ते गोडिया वरान्या सारयां दे हत्था मिच बंदू का सान इस हमले दिविच तिन जणे जखमी होए ने जिना दिविच परदीप दा गानमैन समेत एक नाल दा दुकान दार वी शामिल है पुलिस नो मौके तो फाइरिंग दे उननी खोल मिलेने आठ दुकान दे अंदरों ते ग्यारां बारों मिलेने पुलिस नो शक है के हमले तो पहला परदीप दी पूरी रेकी किती गी जिस तो बाद ही वारदात नो अंचाम दता गया हमला करन वाले सारे नौजव स्वार होके आयसान पर एक बाइक नो हो एथे ही छड के चलेगे बाइक ते लगया नंबर प्लेट फर्जी सी हो सकता है चोरी दी बाइक दे जरिये कतल दी वारदात नो अंजाम दता गया हो इस तो बाद होन पंजाब पुलिस ने दो होर बाइक बाज़ा खाना तो अंदर ही किसे कतल कर देटा गया है लंगे शुकरवार अमरे सर देविच शिवसेना दे वड़ी लीडर सुधीर सूरी दा पुलिसपिस ने दो हो एक मुख मुल्जम दा कीता गया है ओधर डेरे ने इस मावले देविच वड़ा शक जाहिर कार दे हुए उच पदरी जाह द कोट कपुरा दे नामचर्चा का अर्टे सस्पी दिस रख्या भी वदाई गई है। जिम्मेदारी ले डेरा प्रेमी परदीप कुमार दा कतल केंदा सड़े बंदया ने किता है। पंजाब दे मुखमंतरी पगवन सिंग मान ने पुलिस दे आलाद कारिया दे नालाहम मिटिंग वी किती हालांके छुट्टी दी वजा करके पंजाब दे डीजी पी गौरव या तव इस मिटिंग दे विच शामल नहीं हो सके। मिटिंग दरान मुखमंतरी ने चार हदायता देती हैंने क्राइम नूँ छेती ट्रेस किता जावे। मुखमंतरी दे नाल मिटिंग वी शामल डीजी होम गार्ड संजीव कालडा ने दसया कि किसे भी मुल्जम नू बक्षिया नहीं जावेगा पुलिस हर एंगल तो इस दी जांच कर रही है। काइम रखंदे ले सिवल ते पोलिस सदकारियानू सक्त निर्देश वी दित्ते गए ने ए पंजाब दे मुखमंतरी ने ट्वीट करके दावा किता। इस दरम्यान पंजाब दे डीजी पी गौरव यादव ने वी ट्वीट करके वार्दा दी जानकारी वी सांची किती अते दावा किता के हलात कंट्रोल देविच ने पंजाब पुलिस मामले दी तै तक जावेगी उन्हाने पंजाबियानों शान्ती बनाए रखंडी अपील भी किती ते अफ वहां तो बचन दी अपील भी किती इस दरम्यान फ्रीद कोट रेंज ते आई जी परदीप यादव ने कहा के पंजाब पलिस कटना दी जांच कर रही है परदीप दे गनमैन ने वी कहन दे जवाब भी फाइरिंग किती सी कटना दी विच ते न लोग जख पंजाब दे वितमंतरी हर्पाल सिंग चीमा ने भी इस दरम्यान ब्यान दिता है कि पंजाब दे विच किसे नवी अमन शांती पाउंग करंदी इजास्थ नहीं दितनी जाएगी मोख मंतरी पकवान सिंग मांदी अगवाई दे हेट पंजाब सर्कार किसे नौ सु बिदा म निशाना ना लॉण एक के में हो सकता है। निशाना ना लॉण एक के में हो सकता है। निशाना ना लॉण एक के में हो सकता है। निशाना लॉण एक के में हो सकता है। निशाना लॉण एक के में हो सकता है। बीजेपी लीडर सुर्जीत जानी ने कहा है कि पंजाब इच कानून विवस्था है ही नहीं। किसे दी जबान उते भी कोई कंट्रोल नहीं है पंजाब दे विच बहुत कुछ माड़ा हो रहे हैं। किसे दा भी कतल होना माड़ी गल है। बीजेपी लीडर राजकुमार वेरका ने भी इस कतल दे ले पगवनतमान ते केजरी वाल नूँ जिमेदार करार देता है। पहला थोड़ा संजीदा तोरते सोचना चाहींदा है, इंतजार करना चाहींदा है, मुखमांतरी मानने ता केंदे सारे कम चाड़ के हंगामी मिटिंग साथ लेई, पर विरोधियां दी ताकत लगी हुई है कि नमी सिरकार नूँ टिकर ना देता जावे, पिछले दिना दे विच केंदे महाल नूपर कौन डियां काफी कोशिश यां कीती हैं जारी हैंने, इस दरमयान बलातकारी अते कातल गुर्मीत रामरहीम देश साब का ड्राइवर खटा सिंग ने कहा कि किसे दा कतल करना पामें चंगा नहीं है, पर वियद भी नूवी ता किनना समा हो गया, आकिर लोग के किनना चिर इस नूव बरदाश्ट कारन इनसाफ जो नहीं मिलदा ता एक उच छुन दाई है, बंदा कानून तो इनसाफ दी आस करदा है, पार कानून तो खाले तक इनसाफ नहीं मिले अब यद भी देश दोशिया नू सजा दिती जावे, ता इस तरह दिया कटनावावी खतम हो जान गया, अंशुल छटरपती जिस दे पिता नू मारंदा दोश रामरहीम ते लगया है, पत्तरकार सन रामचंदर छटरपती, उस दे पुत्तर अंशुल ने किहा है कि रामरहीम नू जिवे पैरोल ते बाहर छड़ ज़ड़ गया है, कितना किते महौ अनू खराब करन ली, फिर तो कोशिशा कीती है जा रही है, पंजाब दे महौल च दुबारा तीली सुटन दा काम कीता जा रहा है, इस दे पिछे कोई न कोई डूंगी साजिश हो रही है, असी केंदे 17 साल लड़ाई लड़ी सी, सियासत हमेशा रामरहीम दी पिठते इसे गल्दा फायदा उसनों अदालता जान चांते ट्राल देविच मिलदा रहे है, कोटकबूरा गोलीकांट देविचे शहीत होन वाले, सिख क्रिशन पगवा आन सिंग दे पुत्तर सुखराज सिंग नियामी वाला ने इस कटना नू वदिया करार देता है, नियामी वाल साथ एक वार ही किता जा सकता है, बियाद भी कारनवाले दोशिया नू ता मौत दी सजा होनी चाहें दिया, जिड़े बंदे ने कहने परदीप कुमार नू गोडिया, मारिया ने उपनी जान जोखम ची भी पाके गए सान, पर उना ने अपने गुरू नू मुख रख्या है उन्तों नू दास दिन्या के मारिया गया परदीप कुमार आखिकार कौन सी ते एरित की इलजाम लगे सान, एसपेस परमार दी अगवाई दे विच बेद भी मामले दी जांच कर रही, सिट ने परदीप समेत 6 डेरा प्रेमिया नू मई 2001 दे विच गिरिफतार किता सी, पर स दिन्या दे अंदर ही परदीप समेत सारे मोलस्मानू जुलाई 2001 दे विच जमानत मिल गे सी, परदीप दे नाल जिना डेरा प्रेमिया नू गिरिफतार किता गया सी, उन्ना दे विच शक्ति सिंग, सुखजिंदर सिंग, सनी, रंजीत सिंग, बलजीत सिंग, निशान सिंग सान, परदीप दे होर देरा प्रेमिया नू मिली जमानत बाद सिख पाई चारे ने तिखारोस भी परगड कीता सी, सूत्रा मताबिक परदीप दे इल्जाम सी के उसने 2015 दे विच बोर्ज जवार सिंग वाला दे गुरू कार्चो गायब कीते गे शिरी गुरू ग्रांत साहि दे अंगानों गडियां अते नालियां दे विच खला रहा सी, परदीप दे काफी संगीन इल्जाम सन इस लई पोलिस ने उसनों स्रख्यावी दित्ती होई सी, 2015 तो लेके होन तक बेदवी मामले दे विच साथ देरा प्रेमियां दा कतल हो चुकिया, बेदवी दे विच जि सरकार दी काबनेट हों दी है, जां फिर SGPC दी एग्जेक्टिव हों दी है, उसे तरां डेरे दी एक कमेटी बनी होई है, उना दे विच महिंदरपाल बिट्टू भी शामल सी ते, इस ते इल्जाम सन के इने सारी बेद भी दी जड़ी कट ना सी, उसनों अन्जाम दित्ता क फिर 26 फरवरी 2017 सत्पाल शर्मा ते रकेश कुमार दा कतल किता गया सी, 29 जनर्वी 2002 दे विच मनोर लाल ते 3 दिसंबर 2021 दे विच चरन डास दा कतल कार दता गया सी, उन 10 नवंबर 2002 परदीप कुमार नू गोडिया मार के कतल किता गया, इना सारी ते बेद भी दे मामले दे व साम लगे होई सान, उन तक जनर्वी सिटा मणिया ने, जाफर जनर्वी कमिशना ने पड़ताल किती है, जांच कमिशना ने, उना दे विच एक खास तौरते डेरे नूही बारी बारी जड़ा है गया, ओ दोशी साबित किता गया है, कमिशना ने जड़िया अपनिया रेपो प्रेमी नूँ दोशी सिद नहीं किता गया, पार्ते क्रिकेट टीम दा एक वरी फेर तो टीट्वेडी विशव कप जितन दा सुपना टुट गया है, सैमी फाइनल दे विच टीम इंडिया इंग्लेंड दे हत्थों दस विक्टान दे नाल बुरी तरान दे नाल हार गई है शर्म नाख हार हुई है, अस्ट्रेलिया दे एडिलेट दे क्रिकेट मैदान दे वेचे एहम मैच होया सी, पहला बल्ले बाजी कार दे हुए पार दे खराब शुरूआ थी रही, कप्तान रोहित शर्मा दे केल राहुल छेती आउट होगे, बाद विच विराठ ते हार्दि दोड बल्ले बाजी कीती, ओपनर जोस बटलर ने 80 दोडा मना यहां, जदके जोडीदार एलक्स हेल्स ने 86 दोडा दी शानदार इनिंग खेडी, दोमें अखीर तक नौट आउट रहे, सिर्फ आर्शदीप नू छड के बाकी सारे पार्ती गेंद बाजा दी इंगलेंड द बल्ले बाजा ने जम के तुलाई कीती, कप्टान रोहित शर्वा ने पावर प्ले दे विच आर्शदीप तो सिर्फ एक ही ओवर करवाया, जदके पहले ओवर दे विच आठ दोडा आर्शदीप ने दितियां, सन रोहित ने दूसरे ओवर दे लेह उना ते परोसा नहीं कि जदके श्रुवाती ओवर देविच अर्षदीप पूरे टूर्नामेंट देविच विक्ता दमाओ दे रहे हैं। परदर्शन ही रहा है। एक मुकाबला देखनों मिलेगा पारते पाकिस्तान दा फाइनल मुकाबला पारत जिहां नहीं हो सकया। फाइनल देविच इंगलेंट पाकिस्तान दिया टीमा एतवार नुखेड़न गयां देखो ट्रॉफी की दे हाथ लाग दिया। पंजाब देविच चोनने दी पराली साडन आते उस्तो बाद गुर्णानक साइब दे परकाश देहाडे मौके पटाखे साडन कारण पंजाब देविच हवादी गुनवत्ता होर भी माडी हो गई है। सुबे देविच आस्त एक्यू आई जानिकी हवादा गुनवत्ता सुचकांग 302 दर्च कीता गया है जो इस साल दिवाली मौके दर्च कीते गे 24 दे नालोवी कीते माड़ा है। हालांके दिवाली दे मुकाबले गुरुपुरव दे मौके काफी काटप टाखे चलाए जान देने लंगे मोद्वार नू हवादी गुन वत्ता ते तुँ एंदे लिहां आस्त देनाल सुबे दा सब्तो खराब देन मन्यां गया दो शेरान लोदे आना ते खन्नां दे सिंग नगर मोहाली दे विच हलका हलका मी प्या है एक शराटा प्या है जिसते नाल थोड़ा जा परदूशन थले डिग्या है ते आम तौर ते देख्या जान दा है कि जदों जिहां परदूशन फैले होवे असमान दे विच ता मी दे नाल ही इस सारा परदूशन चड़द चंडिकर्डे सेक्टर तरवंजा देविचे एकियो आई 408 ताली तार्च कीता गया पंजाब तोवी वाद जादके दिल्ली देविचे 270 ताली है एसे दरम्यान सुप्रीम कोट ने दिल्ली राष्ट्री राज्तानी खेतर देविच हवा परदूशनू रोकन देले प्राली साडन बारे नवे दिशान देश चारी करन दी मांगवाली जनहित पटीशन दी तुरंत सुनवाई तो इनकार का देता है चीफ जस्टिस डीवाई चंदर चूट जस्टिस हेमा कोली ते जस्टिस जेबी पारदी वाला दे बैंच ने जनहित पटीशन दायर करके वकील सशांक शेखरचा नों पुछिया कि सिर्फ पराली साडन ते पबंदी लौन नाल हवा परदूशनू कंट्रोल करन देवेच म